नमस्कार, VKB News की इस खास पेशकश में आपका स्वागत है, जहां आप देख रहे हैं देश, प्रदेश और दुनिया से जुड़ी कुछ खास खबरें। सुप्रीम कोर्ट ने राज्य निर्वाचन आयोग को स्थानीय निकाय चुनाव के कार्यक्रम को दो सप्ताह के भीतर अधिसूचित करने का निर्देश दिया है। इसी कारण महाराष्ट्र में ओबीसी कोटा को लेकर राजनीति गरमाई हुई है। तो मशहूर गायिका अनुराधा पौडवाल ने फिर अजान के लिए लाउड स्पीकरों के इस्तेमाल पर रोक लगाने की मांग की है। वहीं कांग्रेस नेता संजय निरुपम ने आरोप लगाया है कि राज्य सरकार राज ठाकरे से डरी हुई है, इसीलिए उनके खिलाफ कार्रवाई नहीं कर रही है। इसी बीच शिवसेना सांसद संजय राउत ने कहा कि महाराष्ट्र में शांति है, मगर लाउडस्पीकर के संदर्भ में पूरे देश में एक सर्वसामान्य नीति बनाई जानी चाहिए। तो उधर सीएम उद्धव ठाकरे ने कहा कि देश के दुश्मनों पर किसी की नजर नहीं है, जबकि पार्टी के दुश्मन कहाँ और क्या कर रहे हैं, इस पर विशेष ध्यान रखा जा रहा है। प्रदेश की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
महाराष्ट्र में स्थानीय निकाय चुनाव में ओबीसी कोटा को लेकर राजनीति गरमाई हुई है। सुप्रीम कोर्ट ने राज्य निर्वाचन आयोग को स्थानीय निकाय चुनाव के कार्यक्रम को दो सप्ताह के भीतर अधिसूचित करने का निर्देश दिया है। सुप्रीम कोर्ट की बेंच ने कहा कि संबंधित स्थानीय निकायों के संबंध में 11 मार्च 2022 से पहले के परिसीमन को पहले से विलंबित चुनाव के संचालन और उसी के आधार पर ऐसे प्रत्येक स्थानीय निकाय के संबंध में काल्पनिक परिसीमन के रूप में लिया जाना चाहिए। महाविकास आघाड़ी के नेतृत्व वाली महाराष्ट्र सरकार के लिए ये झटका है, क्योंकि उसका मानना था कि ये चुनाव सितंबर अक्टूबर में हो सकते हैं। मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे ने गुरुवार को डिप्टी सीएम अजित पवार, राकांपा मंत्री छगन भुजबल, वरिष्ठ नौकरशाहों और अधिवक्ता आशुतोष कुंभकोनी सहित वरिष्ठ मंत्रियों की उच्च स्तरीय बैठक बुलाई थी ताकि इस मुद्दे पर विचार किया जा सके। सरकारी सूत्रों ने बताया कि बैठक में कहा गया है कि आगामी स्थानीय निकाय चुनाव में ओबीसी कोटा सुनिश्चित किया जाएगा। वहीं बीजेपी के नेतृत्व वाले विपक्ष ने आघाड़ी सरकार पर हमला बोला है। बीजेपी ने आरोप लगाया है कि राज्य सरकार स्थानीय निकायों में ओबीसी वर्ग के लिए कोटा सुरक्षित करने में फेल रही है। परिषद में नेता प्रतिपक्ष प्रवीण दरेकर ने कहा कि हम सरकार के इस हालिया आश्वासन से संतुष्ट नहीं हैं, इस कोटे को सुरक्षित करने के लिए आवश्यक कदम उठाए जाएंगे। महाराष्ट्र और मुंबई में मस्जिदों पर लगे लाउडस्पीकरों की आवाज को लेकर महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना जैसे दलों ने आपत्ति जताई और इसे लेकर बहस तेज है। इसी बीच मशहूर गायिका अनुराधा पौडवाल ने फिर अजान के लिए लाउडस्पीकरों के इस्तेमाल पर रोक लगाने की मांग की है। हजारों सुरीले गीतों की आवाज दे चुकी अनुराधा पौडवाल ने कहा कि भारत में इस तरह से अजान दिए जाने की जरूरत नहीं है। मैं दुनिया में बहुत सी जगहों पर गई हूँ, मैंने ऐसा कहीं भी नहीं देखा है जैसा कि भारत में होता है। मैं किसी भी मजहब के खिलाफ नहीं हूँ, लेकिन भारत में इसे जबरन प्रोत्साहित किया जा रहा है। इसके चलते अन्य समुदाय ये सवाल उठाते हैं कि यदि वे लाउडस्पीकर का इस्तेमाल कर सकते हैं तो फिर हम क्यों नहीं। मैं मध्य पूर्व के देशों की यात्रा कर चुकी हूँ, वहाँ लाउडस्पीकरों के इस्तेमाल पर बैन है। जब मुस्लिम देश भी इसे प्रोत्साहित नहीं कर रही है तो फिर भारत में इसकी क्या जरूरत है। यदि ये प्रैक्टिस जारी रही तो दूसरे लोग लाउडस्पीकर पर भी हनुमान चालीसा चलाने लगेंगे। इससे समाज में सद्भाव समाप्त होगा, जो अच्छी बात नहीं है। अनुराधा ने कहा कि भारत में युवा पीढ़ी को देश की संस्कृति के बारे में पढ़ाना चाहिए।
ये बुजुर्गों की जिम्मेदारी है कि वे युवा पीढ़ी को भारत के इतिहास और संस्कृति के बारे में बताएं और हम सभी को अपनी संस्कृति और धर्म के बारे में जानकारी होनी चाहिए। हमें अपने चार वेदों, अठारह पुराणों और आठ मठों के बारे में जानकारी भी होनी चाहिए। कांग्रेस नेता संजय निरुपम ने आरोप लगाया है कि राज्य सरकार महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना के प्रमुख राज ठाकरे से डरी हुई है और इसलिए एक मई की औरंगाबाद रैली के लिए शर्तों का उल्लंघन करने के लिए उनके खिलाफ कार्रवाई नहीं कर रही है। कांग्रेस नेता ने रैली के लिए शर्तों के उल्लंघन के लिए मनसे प्रमुख की गिरफ्तारी की मांग करते हुए कहा कि उन्हें राज्य में सांप्रदायिक तनाव को भड़काने से रोकना आवश्यक है। संजय निरुपम ने मुंबई पुलिस द्वारा मनसे प्रमुख के खिलाफ कार्रवाई की कमी के लिए निराशा व्यक्त की है। निरुपम ने कहा है कि महाराष्ट्र पुलिस ने औरंगाबाद में रैली के लिए सोलह शर्तें रखी थी, जिनमें से उन्होंने बारह का उल्लंघन किया। राज ठाकरे के खिलाफ दो अदालतों से गैर जमानती वारंट है। मुझे समझ नहीं आता है कि मुंबई पुलिस कुछ क्यों नहीं कर रही है। राज्य सरकार राज ठाकरे से डरी हुई प्रतीत होती है, जबकि कानून के शासन का उल्लंघन करने वालों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई होनी चाहिए। देश और महाराष्ट्र में कानून का राज है और जो कोई भी कानून के खिलाफ चुनौती पेश करता है उसे सख्ती से निपटा जाना चाहिए। बता दें कि राज ठाकरे ने एक मई को औरंगाबाद में एक रैली की थी और लाउडस्पीकर के मुद्दे पर उद्धव ठाकरे सरकार को लताड़ा था। उन्होंने मस्जिदों से लाउडस्पीकर हटाने के लिए तीन मई की समय सीमा तय की थी। उन्होंने ये भी धमकी दी थी कि यदि राज्य सरकार समय सीमा के भीतर कार्रवाई नहीं करती है तो उनकी पार्टी के कार्यकर्ता मस्जिदों के सामने अजान से तेज आवाज में हनुमान चालीसा बजाएंगे। शिवसेना सांसद संजय राउत ने कहा है कि महाराष्ट्र में लाउडस्पीकर का मुद्दा अब खत्म हो चुका है। कानून के अनुसार काम किया जा रहा है। महाराष्ट्र में शांति है। हालांकि कुछ लोग माहौल बिगाड़ने का काम कर रहे थे, लेकिन महाराष्ट्र में रहने वाली सभी जाति और धर्मों के लोगों ने ऐसे लोगों को करारा जवाब दिया है। लाउडस्पीकर के संदर्भ में पूरे देश में एक सर्वसामान्य नीति बनाई जानी चाहिए। राज ठाकरे पर निशाना साधते हुए उन्होंने कहा है कि लाउडस्पीकर के मुद्दे की वजह से सबसे ज्यादा नाराजगी हिंदू समाज को है। हिंदू समाज में फूट डालने का प्रयत्न किया जा रहा है। पुलिस के डर से सभी पॉलिटिकल लाउडस्पीकर गायब हो गए हैं। देश में कानून का राज है और उसी के अनुरूप काम हो रहा है। संजय राउत ने बीजेपी पर निशाना साधते हुए कहा कि महंगाई अपने चरम पर है। आए दिन डीजल, पेट्रोल और एलपीजी सिलेंडर समेत तमाम जरूरी चीजों के दाम बढ़ते जा रहे हैं। बावजूद इसके बीजेपी का एक भी नेता महंगाई जैसे अहम और जनसामान्य से जुड़े मुद्दों पर बात नहीं करता। जिस तरह से लाउडस्पीकर के मुद्दे पर बीजेपी नेता चिल्लाकर बोल रहे थे, उसी प्रकार उन्हें महंगाई के विषय में भी जनता के सामने बोलना चाहिए। नरेंद्र मोदी पर निशाना साधते हुए उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री को दूसरे देशों के बीच चल रहे युद्ध में ज्यादा दिलचस्पी है। उनके भक्त इसी बात पर उनकी तारीफ कर रहे हैं। मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे ने कहा कि देश के दुश्मनों पर किसी की नजर नहीं है, जबकि पार्टी के दुश्मन कहाँ और क्या कर रहे हैं, इस पर विशेष ध्यान रखा जा रहा है। महाराष्ट्र में बेहद निचले स्तर की राजनीति शुरू है। उन्होंने कहा कि मुख्यमंत्री बनना कभी मेरा सपना नहीं था, लेकिन मेरे पार्टी का सीएम बने ये मेरी इच्छा जरूर थी। उद्धव ने कहा कि फिलहाल निजीकरण की बीमारी बढ़ रही है। अगर भविष्य को अंधेरे में जाने से रोकना है तो अभी से पूरी शिद्दत से काम पर जुट जाओ, अपनी रफ्तार को कम मत करो। उन्होंने राज पर निशाना साधते हुए कहा कि कब तक खामोश रहेंगे और सुनेंगे। चौदह मई को मैं सभा ले रहा हूँ।
हर सवाल का जवाब मिलेगा। बता दें कि 8 जून उन्नीस सौ पचासी को मराठवाड़ा के औरंगाबाद में शिवसेना की पहली शाखा की स्थापना हुई थी, जिसके सैंतीसवें स्थापना दिवस पर मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे जिले में जनसभा करने वाले हैं। आगामी 14 मई को मुख्यमंत्री पहले मुंबई के बीकेसी में सभा को संबोधित करेंगे। औरंगाबाद में शिवसेना के विधायक अंबादास दानवे ने कहा कि इस जनसभा के लिए शिवसेना को इजाजत मिल चुकी है, जल्द ही उन्हें पुलिस की तरफ से भी इजाजत मिल जाएगी। ये सभा ऐतिहासिक होगी, जिसमें लोगों की भारी भीड़ आने की संभावना है। उन्होंने कहा कि ये सभा रिकॉर्ड ब्रेक होने वाली है। इस सभा की तुलना किसी से नहीं हो सकती। बता दें कि दिवंगत बाला साहेब ठाकरे ने शहर के ऐतिहासिक मराठवाड़ा सांस्कृतिक मैदान पर कई बार जनसभाओं को संबोधित किया है। इसी जगह पर राज ठाकरे ने भी हाल ही में एक विशाल रैली का आयोजन किया था।
बॉलीवुड अभिनेत्री किम शर्मा और टेनिस स्टार लिएंडर पेस जल्द ही अपनी रिलेशनशिप को शादी में बदल सकते हैं। तो कमर्शियल एलपीजी के बाद अब डोमेस्टिक एलपीजी सिलेंडर के दाम में भी इजाफा कर दिया गया है। वहीं उत्तर प्रदेश में आजम खान की जेल से रिहाई और उनके कांग्रेस में शामिल होने को लेकर खूब चर्चा हो रही है। इसी बीच मध्य प्रदेश के इंदौर में आज तड़के तीन मंजिला एक रिहायशी इमारत में भीषण आग लगने से कम से कम सात लोगों की मौत हो गई है। तो उधर एआईएमआईएम प्रमुख असदुद्दीन ओवैसी ने कहा है कि ज्ञानव्यापी श्रृंगार गौरी परिसर के कुछ इलाकों के सर्वेक्षण पर अदालत का हालिया आदेश मुस्लिम विरोधी हिंसा का रास्ता खोल रहा है। देश भर की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
बॉलीवुड अभिनेत्री किम शर्मा और टेनिस स्टार लिएंडर पेस के बीच चल रहा अफेयर सुर्खियों में रहा है। दोनों को कई मौकों पर रोमांटिक डेट्स और हॉलिडे पर साथ देखा गया है। पिछले साल न्यू ईयर से पहले दोनों ने एक दूसरे के परिवारों से भी मुलाकात की थी। अब माना जा रहा है कि किम और लिएंडर जल्द ही अपनी रिलेशनशिप को शादी में बदल सकते हैं। एक रिपोर्ट की माने तो यह कपल जल्द ही कोर्ट मैरिज कर सकता है। कहा तो यह भी जा रहा है कि शादी की यह बात आगे किम और लिएंडर के पेरेंट्स ने आगे बढ़ाई है। हाल में दोनों के पेरेंट्स ने किम के बांद्रा वाले घर पर मुलाकात की थी। यहीं पर किम और लिएंडर की शादी की बात आगे बढ़ाई गई है। हालांकि इस बारे में अभी भी आधिकारिक सूचना नहीं मिल पाई है। इससे पहले किम और लिएंडर के पेरेंट्स पिछले साल दिसंबर में मिले थे और दोनों परिवारों ने साथ में न्यू ईयर सेलिब्रेट किया था। मार्च के महीने में किम और लिएंडर के रिलेशनशिप का एक साल पूरा हो चुका है। इस मौके पर किम ने लिएंडर के साथ अपनी कई तस्वीरें और वीडियो सोशल मीडिया पर भी शेयर किए थे। लिएंडर ने भी इसके बाद किम के साथ तस्वीरें और वीडियो सोशल मीडिया पर शेयर किए थे। आम आदमी के लिए खाना पकाना और महंगा हो चला है। कमर्शियल एलपीजी के बाद अब डोमेस्टिक एलपीजी सिलेंडर के दाम में भी इजाफा कर दिया गया है। शनिवार को 14.2 किलोग्राम के डोमेस्टिक एलपीजी सिलेंडर के दाम में पचास रुपए की बढ़ोतरी की गई। यह वृद्धि शनिवार यानी 7 मई 2022 से ही प्रभावी हो गई है। अब राजधानी दिल्ली में 14.2 किलो के डोमेस्टिक एलपीजी सिलेंडर की कीमत नौ सौ निन्यानवे रुपये पचास पैसे प्रति सिलेंडर हो गई है। इससे पहले घरेलू एलपीजी के दाम 22 मार्च को पचास रुपये बढ़े थे। अप्रैल माह में इस सिलेंडर की कीमत में कोई इजाफा नहीं हुआ था। उत्तर प्रदेश समेत पांच राज्यों में चुनाव खत्म होने के बाद पेट्रोल, डीजल और रसोई गैस के दामों में बढ़ोतरी तो शुरू हो ही गई थी। उसके बाद एलपीजी के दाम में भी बढ़ोतरी शुरू हो गई थी। इसी क्रम में 22 मार्च 2022 को घरेलू एलपीजी सिलेंडर के दाम में पचास रुपये की बढ़ोतरी की गई थी।
उसके बाद दिल्ली में गैस सिलेंडर की कीमत नौ सौ उनचास रुपये पचास पैसे हो गई थी। घरेलू एलपीजी की कीमत में बढ़ोतरी के बाद बीते एक अप्रैल को 19 किलो वाले कमर्शियल एलपीजी गैस सिलेंडर के दाम में भी भारी बढ़ोतरी हुई थी। उस दिन इसका दाम दो सौ उनचास रुपये पचास पैसे प्रति सिलेंडर बढ़ा था। उत्तर प्रदेश में आजम खान की जेल से रिहाई और उनके कांग्रेस में शामिल होने को लेकर खूब चर्चा हो रही है। वहीं समाजवादी पार्टी प्रमुख अखिलेश यादव को आजम खान की आवाज़ नहीं उठाने का आरोप भी झेलना पड़ रहा है। इस बीच आजम खान के कांग्रेस में शामिल होने की चर्चा प्रयागराज में तेज हो गई है। दरअसल कांग्रेस के नेता इरशाद उल्ला ने प्रयागराज में आजम खान साहब कांग्रेस में आइए, आपका स्वागत है लिखा पोस्टर जारी कर दिया। इससे लोगों में चर्चा हो रही है कि जेल से जमानत मिलने के बाद वह कांग्रेस में शामिल हो जाएंगे। हालांकि इसकी किसी भी स्तर पर पुष्टि नहीं हुई है। वहीं इन सबके बीच समाजवादी पार्टी के दो मुस्लिम नेताओं ने आजम खान के समर्थन में इस्तीफा दे दिया है। उत्तर प्रदेश की राजनीति में आजम खान अल्पसंख्यकों के बड़े नेता के रूप में जाने जाते हैं, लेकिन फिलहाल वह सीतापुर की जेल में कैद है। आजम खान पर बहत्तर केस दर्ज है, उन्हें इकहत्तर मामले में जमानत मिल गई है। एक मामले में इलाहाबाद हाईकोर्ट ने डिसीजन सुरक्षित कर लिया है। पोस्टर जारी करने वाले नेता इरशाद उल्ला ने कहा कि समाजवादी पार्टी में आजम खान की अनदेखी हो रही है। आजम खान की अखिलेश यादव से नाराजगी की खबरों के बीच जहां उनके समर्थक सपा से इस्तीफा दे रहे हैं।
मध्य प्रदेश के इंदौर में शनिवार तड़के तीन मंजिला एक रहायशी इमारत में भीषण आग लगने से कम से कम सात लोगों की मौत हो गई, जबकि ग्यारह अन्य घायल हो गए। एक वरिष्ठ पुलिस अधिकारी ने ये जानकारी दी है। विजयनगर पुलिस थाने के प्रभारी तहजीब काजी के मुताबिक इंदौर की स्वर्ण बाग कॉलोनी में आग से प्रभावित रहायशी इमारत से सात लोगों को मृत अवस्था में बाहर निकाला गया, जबकि ग्यारह अन्य को घायल हालात में अस्पताल भेजा गया। उन्होंने बताया कि आग बिजली के मीटर में शॉर्ट सर्किट के कारण लगी और इससे सबसे पहले इमारत की पार्किंग में खड़ी गाड़ियों को अपनी चपेट में लिया। काजी के अनुसार अग्निकांड में जिन लोगों की मौत हुई है, उनमें से ज्यादातर की जान धुएं से दम घुटने के कारण हुई है। मामले की विस्तृत जांच की जा रही है। सूबे के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने आग लगने से सात लोगों के असमय निधन पर शोक संवेदना व्यक्त की है। चौहान ने कहा कि इंदौर के स्वर्णबाग कॉलोनी में शॉर्ट सर्किट से हुए हादसे में कई अनमोल जिंदगियों के असमय निधन का दुखद समाचार प्राप्त हुआ। ईश्वर से दिवंगत आत्माओं को अपने श्री चरणों में स्थान और परिजनों को ये गहन दुख सहन करने की शक्ति देने तथा घायलों को शीघ्र स्वस्थ करने की प्रार्थना करते हैं। एआईएमआईएम प्रमुख असदुद्दीन ओवैसी ने कहा है कि ज्ञानव्यापी श्रृंगार गौरी परिसर के कुछ इलाकों के सर्वेक्षण पर अदालत का हालिया आदेश रथ यात्रा के रक्तपात और 1980-1990 के दशक की मुस्लिम विरोधी हिंसा का रास्ता खोल रहा है। वाराणसी की अदालत के आदेश की निंदा करते हुए असदुद्दीन ओवैसी ने एक ट्वीट में कहा कि काशी की ज्ञानव्यापी मस्जिद का सर्वेक्षण करने का ये आदेश उन्नीस सौ इक्यानवे के पूजा स्थल अधिनियम का खुला उल्लंघन है, जो धार्मिक स्थलों के रूपांतरण पर रोक लगाता है। अयोध्या के फैसले में सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि अधिनियम भारतीय राजनीति की धर्मनिरपेक्ष विशेषताओं की रक्षा करता है, जो संविधान की बुनियादी विशेषताओं में से एक है। असदुद्दीन ओवैसी का बयान अदालत के एक आयुक्त के वाराणसी के काशी विश्वनाथ मंदिर और ज्ञानव्यापी मस्जिद में अदालत के आदेश के अनुसार परिसर का सर्वेक्षण और वीडियोग्राफी करने के एक दिन बाद आया है। दिल्ली की राखी सिंह, लक्ष्मी देवी, सीता साहू और अन्य ने एक याचिका दायर कर ज्ञानव्यापी मस्जिद की बाहरी दीवार पर स्थित श्रृंगार गौरी, भगवान गणेश, भगवान हनुमान और नंदी में दैनिक पूजा और अनुष्ठान करने की अनुमति मांगी थी। उन्होंने 18 अप्रैल 2021 को अपनी याचिका के साथ अदालत का रुख किया था।
तालिबान के सर्वोच्च नेता ने महिलाओं को सार्वजनिक रूप से बुर्का पहनने का आदेश सुनाया है। तो ताइवान के विदेश मंत्री जोसेफ वू ने कहा है कि हम उम्मीद करते हैं कि दुनिया जैसे यूक्रेन पर रूसी आक्रमण के लिए रूस पर प्रतिबंध लगा रही है, वैसे ही ताइवान पर चीनी आक्रमण को लेकर चीन पर प्रतिबंध लगाएगी। वहीं अविश्वास प्रस्ताव हारने के बाद पाकिस्तान के पूर्व प्रधानमंत्री इमरान खान शहरी युवाओं के बीच एक मजबूत नेता के रूप में उभरे हैं। इस बीच क्यूबा की राजधानी हवाना के मध्य में एक आलीशान होटल में प्राकृतिक गैस के रिसाव के कारण हुए शक्तिशाली विस्फोट में बच्चों समेत 22 लोगों की मौत हो गई है। तो उधर चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग ने देश की शून्य कोविड नीति पर सवाल उठाने वालों को सीधी चेतावनी दी है। दुनिया भर की इन पांच और खास खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
अफगानिस्तान में पिछली बार की तुलना में इस बार बेहतर शासन का दावा करने वाले तालिबान ने एक नए फरमान के साथ ही अपने इरादे साफ कर दिए कि वह सुधरने वाला नहीं है। तालिबान के सर्वोच्च नेता ने महिलाओं को सार्वजनिक रूप से बुर्का पहनने का आदेश सुनाया है। पिछले साल अगस्त माह में अफगानिस्तान के तत्कालीन राष्ट्रपति अशरफ गनी को हटाते ही तालिबान एक बार फिर सत्ता की कुर्सी पर बैठ गया है। सत्ता संभालते ही तालिबान ने शुरुआत में अपनी छवि बदलने का बहाना किया। दुनिया को दिखाना चाहा कि वह पहले जैसा तालिबान नहीं है और जनता के साथ जाती नहीं करेगा। लोगों को जिंदगी अपने तरीके से जीने की आज़ादी होगी, लेकिन धीरे-धीरे तालिबान समय के साथ-साथ अपना असली रंग दिखाने लग गया। सत्ता संभालने के एक साल के भीतर ही तालिबान कई ऐसे आदर्शों को लेकर फिर से सुर्खियों में है जो उसके पुराने रंग को दिखाता है। नौकरी करने वाले पुरुषों के लिए सिर पर टोपी, दाढ़ी और टखने से ऊपर पैंट पहनना अनिवार्य किया जा चुका है। नए फरमान के तहत तालिबान के सुप्रीम लीडर ने आदेश दिया है कि महिलाओं के लिए सार्वजनिक तौर पर बुर्का पहनना जरूरी होगा। इससे पहले स्कूलों में पुरुषों और महिला विद्यार्थियों के लिए अलग-अलग कक्षाएं पहले ही शामिल है। तालिबान की सोच है कि स्कूल में महिला और पुरुष छात्र एक दूसरे को न देख सके, क्योंकि इससे पढ़ाई में व्यवधान होता है।
ताइवान के विदेश मंत्री जोसेफ वू ने कहा है कि हम उम्मीद करते हैं कि दुनिया जैसे यूक्रेन पर रूसी आक्रमण के लिए रूस पर प्रतिबंध लगा रही है, वैसे ही ताइवान पर चीनी आक्रमण को लेकर चीन पर प्रतिबंध लगाएगी। बता दें कि ताइवान भी रूस पर पश्चिमी देशों के नेतृत्व वाले प्रतिबंधों में शामिल हो गया है। वू ने कहा है कि भविष्य में चीन अगर हमें बलपूर्वक धमकी देता है या फिर हम पर आक्रमण करता है तो हम निश्चित रूप से यह आशा करते हैं कि अंतर्राष्ट्रीय समुदाय ताइवान को समझ सकता है और उसका समर्थन कर सकता है और चीन के आक्रामक व्यवहार को प्रतिबंधित कर सकता है। वैसे यूक्रेन युद्ध शुरू होने के बाद से ताइवान ने अपना अलर्ट स्तर बढ़ा दिया है। चीन द्वारा इस तरह के कदम उठाने को लेकर ताइवान पहले से अधिक सावधान हो गया है। हालाँकि ताइवान सरकार ने तुरंत में चीनी हमले के कोई संकेत नहीं दिए हैं। हालाँकि चीन ने लगातार कहा है कि ताइवान चीन का हिस्सा है और एक दिन चीन के साथ एकीकृत होकर रहेगा। यह एकीकरण शांतिपूर्ण तरीके से होगा, लेकिन चीनी नेताओं ने लगातार ताइवान पर हमले की धमकी भी दी है। हाल ही में वू ने एक इंटरव्यू में कहा था कि ताइवान और भारत के क्षेत्रों पर चीन का दावा बेतुका है। उन्होंने कहा था कि चीन ऐसे दावे कर रहा है जो यथास्थिति के खिलाफ है। ये दावे सिर्फ बेतुके नहीं, बल्कि बेहद खतरनाक भी हो सकते हैं। पाकिस्तानी सेना खुद का महिमा मंडन करने और पूर्व प्रधानमंत्री इमरान खान पर सभी विफलताओं का ठीकरा फोड़ने में काफी फेल रही। इसका प्रमुख कारण है कि जनरल कमर जावेद बाजवा आर्थिक मोर्चे पर लिए गए निर्णय के लिए जिम्मेदार थे। विभिन्न मंत्रालयों और विभागों में वरिष्ठ पदों पर सेवारत और सेवानिवृत्त सैन्य अधिकारियों की नियुक्ति उन्होंने कराई थी। अविश्वास प्रस्ताव हारने के बाद इमरान खान छुपे नहीं। उन्होंने शक्तिशाली अमेरिका और सेना से मुकाबला करने के लिए शहरी मध्यम वर्ग के बीच नया समर्थन हासिल किया है। इमरान खान शहरी युवाओं के बीच एक मजबूत नेता के रूप में उभरे हैं। इस्लाम खबर के अनुसार सेना इमरान खान के खिलाफ अपनी प्रतिष्ठा और प्रभाव को बचाने के लिए अभियान चला रही है। दूसरी ओर सेना ने जनता का विश्वास खो दिया है और नुकसान की भरपाई करने की कोशिश करती दिख रही है। सेना ने पुराने राजनीतिक नेतृत्व को सावधानीपूर्वक हटाने और उन्हें नए नेताओं के साथ बदलने की योजना बनाई है। हालाँकि सेना के लिए स्थिति कठिन बनी हुई है, क्योंकि नए नेताओं को भी अब भ्रष्टाचार और अयोग्यता के आरोपों का सामना करना पड़ रहा है। इसलिए सेना की यह योजना काफी हद तक विफल हो गई है। सेना के पूर्व वरिष्ठ अधिकारी भी इमरान खान के समर्थन में उतर आए हैं। शीर्ष नेतृत्व के बीच पूर्व पीएम के काफी समर्थक है। क्यूबा की राजधानी हवाना के मध्य में एक आलीशान होटल में प्राकृतिक गैस के रिसाव के कारण हुए शक्तिशाली विस्फोट में बच्चों समेत 22 लोगों की मौत हो गई, जबकि दर्जनों अन्य घायल हो गए। हवाना के गवर्नर रेनाल्डो गार्सिया जापाटा ने बताया कि विस्फोट के समय छियानवे कमरों वाले साराटोगा होटल में कोई पर्यटक नहीं था, क्योंकि वहां मरम्मत का काम चल रहा था। घटनास्थल का दौरा करने वाले राष्ट्रपति मिगुएल डियाज कैनल ने ट्वीट किया कि यह कोई बम विस्फोट या हमला नहीं है, यह एक दुखद हादसा है। स्वास्थ्य मंत्रालय में अस्पताल सेवाओं के प्रमुख डॉक्टर जूलियो ने बताया कि इस हादसे में चौहत्तर लोग घायल हुए हैं। राष्ट्रपति कार्यालय के ट्वीट के अनुसार घायलों में चौदह बच्चे शामिल हैं। डियाज कैनल ने बताया कि विस्फोट से प्रभावित होटल के पास की इमारतों में रह रहे परिवारों को सुरक्षित स्थानों पर स्थानांतरित कर दिया गया है।
रिपोर्ट के मुताबिक विस्फोट एक ट्रक के कारण हुआ, जो होटल को प्राकृतिक गैस की आपूर्ति कर रहा था। हादसे से जुड़े वीडियो में अग्निशमन कर्मियों को एक सफ़ेद टैंकर ट्रक पर पानी का छिड़काव करते और उसे घटनास्थल से हटाते देखा जा सकता है। वीडियो में यह भी नजर आ रहा है कि विस्फोट से होटल के चारों तरफ धुएं का गुबार फैल गया। इसमें घबराए सहमे लोग सड़क पर भागते दिखाई दे रहे हैं। यह दुर्घटना ऐसे समय में हुई है जब क्यूबा कोरोना वायरस महामारी से तबाह हो चुके अपने पर्यटन क्षेत्र को पुनर्जीवित करने के लिए संघर्ष कर रहा है। चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग ने कोविड 19 के बढ़ते मामलों और कड़े लॉकडाउन के बीच देश की शून्य कोविड नीति पर सवाल उठाने वालों को चेतावनी दी है। यह पहली बार है जब जिनपिंग ने चीन की कोविड के खिलाफ लड़ाई पर इस तरह की सार्वजनिक टिप्पणी की है। स्थानीय मीडिया ने सात सदस्यीय समिति के हवाले से कहा कि हमारी रोकथाम और नियंत्रण की रणनीति पार्टी की प्रकृति व मिशन से निर्धारित होती है। हमारी नीतियां इतिहास की कसौटी पर खरी उतर सकती है। हमारे उपाय वैज्ञानिक और प्रभावी है। हमने वुहान की रक्षा के लिए लड़ाई जीत ली है और हम निश्चित रूप से शंघाई की रक्षा के लिए लड़ाई जीतने में सक्षम होंगे। स्थायी समिति ने कार्यकर्ताओं से पार्टी के केंद्रीय नेतृत्व द्वारा निर्धारित नीतियों की गहनपूर्ण और व्यापक समझ रखने के लिए भी कहा। गौरतलब है कि पिछले कई हफ्तों में शंघाई के निवासियों ने भोजन की गंभीर कमी और चिकित्सा देखभाल तक पहुंच की कमी के बीच मदद के लिए सोशल मीडिया का सहारा लिया है। मालूम हो कि चीन में कोविड 19 के बढ़ते मामलों के कारण इस साल 10 से 25 सितंबर तक होने वाले हांगझो एशियाई खेलों को अनिश्चित काल के लिए स्थगित कर दिया गया। नई तिथियों की घोषणा निकट भविष्य में की जाएगी। शंघाई में कोविड 19 के लगातार बढ़ते मामलों के कारण इन खेलों के आयोजन को लेकर अनिश्चितता बनी हुई थी। शंघाई में लॉकडाउन लगा है।
तो आज की इस खास पेशकश में बस इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKB News. नमस्कार।